नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Govt Exam Study में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा जो आपकी परीक्षाएँ, भर्ती परीक्षाएँ कराई गई थी, R O, A R O, A P S, computer assistant की, इन सब की answer key जारी कर दी जा चुकी है। आप सभी ने अपने स्कोर्स भी देख लिए होंगे, कितने एक्सपेक्टेड कट ऑफ हैं, इसके बारे में पूरा डिस्कशन हो चुका है। दोस्तों, अब आपको इंतज़ार है रिजल्ट का कि आखिर रिजल्ट कब आएगा। इस चैनल पे एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें पूरा एनालिसिस दिखाया है मैंने। इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो 2018 में परीक्षा हुई थी आपकी, 2019 में हुई थी, उन दोनों में रिजल्ट कब कब आया था और क्या-क्या डिफरेंसेस थे अभी वाले एग्जाम से। जैसा कि आपको पता है, जो अभी एग्जाम आपका हुआ था इलाहाबाद हाई कोर्ट में, उसका सारा प्रोसेस क्या हुआ था, ऑनलाइन हुआ था। और इसके पहले जब परीक्षाएँ होती थी तो आपका जो प्रोसेस था वो ऑफलाइन होता था। दोस्तों, आपको ये भी न्यूज़ एक पता चल रही होगी कि इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा अभी ग्रुप सी और ग्रुप डी की वैकेंसी आने वाली है, और जो वैकेंसी आने वाली है वो थोड़ी ज़्यादा ही आने वाली है, 3000 से ज़्यादा पोस्टें आएंगी उस पर। तो आपको ये पता होगा, सुनी भी होगी आपने खबरें कई चैनल्स के माध्यम से। तो देखिए दोस्तों, आज हम इन दोनों बारे में बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं वैकेंसी की। देखिए दोस्तों, आपको पता है कि ग्रुप सी और ग्रुप डी की वैकेंसी आने वाली है, जो आपको पता है एक दो साल से नहीं आई है। कोरोना भी कारण है और भी कई कारण जिसकी वजह से नहीं आई है। तो ये जो आपकी है, इसकी में हम बातें करने आ रहे हैं कौन कौन सी पोस्टें हैं। पहले देखिए, एक आपकी पोस्ट आएगी स्टेनो की। आपको पता है स्टेनो के लिए क्या चाहिए होता है, आपको एक तो ग्रेजुएशन होना चाहिए आपके पास, और दूसरी चीज़ आपके पास SHORTHAND TYPING होनी चाहिए। आपके पास तो सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप एग्जाम दीजिएगा और उसके बाद ही आपका फाइनल सिलेक्शन तक जाएगी बात। तो स्टेनो की पोस्ट आएगी, JUNIOR ASSISTANT की पोस्ट आएगी, ये दोनों आपकी ग्रुप सी की है। स्टेनो में देखिए मैंने बताया आपको कि ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, और JUNIOR ASSISTANT में आपके लिए ट्वेल्थ, ठीक है, इसमें खाली इंटरमीडिएट अगर आप होंगे तब भी आपका काम चल जाएगा। बस उसके साथ साथ आपको क्या चाहिए, ट्रिपल सी। ट्रिपल सी बहुत ज़रूरी चीज़ है। देखिए दोस्तों, यही एक सर्टिफिकेट आपके पास आपको पता है कि होगा, जिस जो कई बच्चों के पास नहीं होता है, फिर उससे वो छट जाते हैं, एग्जाम ही नहीं भर पाते हैं। तो ट्रिपल सी आज के डेट में मैं कहूँगी बहुत ज़रूरी है। आप देख रहे होंगे यूपी ट्रिपल एस सी जो आपकी, आ, कोई भी परीक्षा करा रही है उसमें भी ट्रिपल सी मांग रही है। तो जिस भी कैंडिडेट का ट्वेल्थ हो गया है तो मैं यही बोलूँगी उसको कि वो ट्रिपल सी का एग्जाम ज़रूर दे दे। नाइलेट के द्वारा होता है, हर दो महीने तीन महीने में एग्जाम कंडक्ट होता है। आप इस सर्टिफिकेट को ले लीजिए, क्योंकि अगर आपको कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज है तो ये सर्टिफिकेट आपके लिए बहुत हेल्पफुल है गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो मैंने बताया आपको स्टेनो में ग्रेजुएशन चाहिए, JUNIOR ASSISTANT में आपको ट्वेल्थ होना चाहिए विद ट्रिपल सी, ठीक है। उसके बाद आपकी ग्रुप डी के भी पोस्ट अभी देखिए एग्जैक्टली नोटिफिकेशन आया नहीं है, तो हम लोग अप्रॉक्सीमेट मान के चल रहे हैं कि 1500 लगभग आपकी ग्रुप डी की वैकेंसी होगी। ग्रुप डी में देखिए दोस्तों, आपकी एक तो मल्टीटास्किंग वाली होती है जॉब्स, वो आ सकती है। दूसरी आपकी अगर आप DRIVER वगैरह के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे आपका ड्राइविंग का टेस्ट होगा। तो देखिए दोस्तों, फेक कोई काम मत करिएगा। अगर आपको ड्राइविंग आती है और आप DRIVER में इंटरेस्टेड हैं, टेंथ या एट्थ इसमें क्वालिफिकेशन मांगी जाएगी, आपका टेस्ट होगा और आप क्वालिफाई हो जाएंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा इलाहाबाद हाई कोर्ट में। तो ग्रुप डी में ये सब वैकेंसी आपकी आएंगी। देखिए NOTICE दोस्तों फर्स्ट फेब तक आ जाएगा आपका। इसीलिए इस वीडियो को आज बता रही हूँ कि कल आपकी, आपको ध्यान देना है इलाहाबाद हाई कोर्ट पे कब आएगा। कल आएगा, नहीं तो परसों आपका आ जाएगा, ठीक है। ये नोटिस आपका आ जाएगा फेब में। और देखिए ऑनलाइन जो भरने की डेट आएगी वो आपकी टेन फेब से है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, पढ़ाई करते रहना है आपको। आप इलाहाबाद हाई कोर्ट का एग्जाम देकर आए हैं, आर ओ ए आर ओ का, उसका रिजल्ट का वेट करने के चक्कर में ये नहीं कि आप लोग पढ़ाई नहीं करिए, पढ़ाई कंटिन्यू करिए, क्योंकि यहाँ भी जो एज लिमिट है वो ज़्यादा ही है, ऐसा नहीं है कि आप एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। अब दोस्तों हम बात कर लेते थोड़ी सी हैं कि क्या क्या चीज़ें चाहिए। देखिए बेसिक जो पेपर आएगा, पेपर जो आपका आएगा उसमें तो यही चीज़ें आएंगी आपकी। क्या क्या रहेगा, हिंदी, इंग्लिश, जनरल स्टडी और मैथमेटिक्स, यही पेपर आपका रहेगा, ठीक है। हिंदी रहेगी, इंग्लिश रहेगी, जनरल स्टडी, मैथमेटिक्स, ठीक है। ये दोस्तों पेपर आपका 2019 में भी हुआ था, इसको मैंने दिया भी था, क्वालिफाई भी हुआ था, ठीक है। और ये आपका 100 मार्क्स का पेपर होता है, 90 मिनट्स आपको टाइम ड्यूरेशन मिलेगा। पेपर जब हम लोग अभी नोटिफ कल आ जाएगा नोटिफिकेशन, फॉर्म वगैरह भर लेंगे, फिर तब से हम लोग क्लासेस स्टार्ट कर लेंगे इसकी। दोस्तों बात कर लेते हैं स्टेनो में क्या क्या होता है। देखिए स्टेनो में दो चीज़ें आएंगी, एक आपका हिंदी आएगा और एक आपका इंग्लिश आएगा। हिंदी में जो शॉर्ट हैंड वाली typing आएगी वो आपकी 80 वर्ड्स पर मिनट की आएगी, ठीक है। और जो आपकी कंप्यूटर पे typing होनी चाहिए हिंदी की, वो 30 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए कंप्यूटर पे, ठीक है। सेम ऐसे ही अगर आप इंग्लिश की बात करें तो 100 वर्ड्स पर मिनट आपकी शॉर्ट हैंड वाली है और आप कंप्यूटर पर typing 40 वर्ड्स पर मिनट चाहिए, ठीक है, typing की स्पीड इंग्लिश में। JUNIOR ASSISTANT की बात कर लेते हैं तो JUNIOR ASSISTANT में हिंदी में typing स्पीड 25 वर्ड्स चाहिए और इंग्लिश में 30 वर्ड्स चाहिए, ठीक है। और ये जो हिंदी वाली है ये मंगल पे ही होगी दोस्तों, कृति दे या किसी और रेमिंगटन गेल वगैरह में मत सीखिएगा। मंगल फॉन्ट ही, इलाहाबाद हाई कोर्ट में मंगल फॉन्ट ही चलती है, तो मंगल फॉन्ट पे आपकी हिंदी की typing होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। ये सारी बातें मैंने आपको बता दी। अब रही बात इलाहाबाद हाई कोर्ट के रिजल्ट की, तो देखिए दोस्तों इलाहाबाद हाई कोर्ट का रिजल्ट मैंने आपको बताया था कि कई कैंडिडेट्स ने, आपको पता है कि आंसर में कितनी गड़बड़ी आई थी। पहली बार आंसर ही कई पूरा गलत आ गया था, फिर आंसर हटाया गया, फिर आंसर जो आया उसमें भी कई ऑब्जेक्शंस थे, कैंडिडेट्स ने ऑब्जेक्शन भी रेज किए और कई कैंडिडेट्स ऐसा बता रहे थे कि उनके इंस्टीट्यूट पे क्या था, उनके कंप्यूटर का लॉगिन कहीं और भी चल रहा था, ठीक है। तो पिटीशन फाइल की गई थी, मैंने आपको बताया था। उस पिटीशन का क्या होगा इसके बारे में अगर कुछ पता चलेगा तो आपको तुरंत खबर की जाएगी। तो उस पिटीशन का कुछ पता नहीं चला अभी तक, इसका मतलब हो सकता है वो पिटीशन आपकी खारिज कर दी गई हो। अगर खारिज कर दी गई हो पिटीशन तो आपका रिजल्ट इस हफ्ते फेब के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट आ जाएगा, एकदम कंफर्म है। लेकिन अगर पिटीशन नहीं खारिज हुई होगी तो हो सकता है डिले हो, लेकिन 99% से ज़्यादा चांसेस है कि पिटीशन नहीं मानी गई है, क्योंकि मानी गई होती तो कहीं ना कहीं उसका नोटिफिकेशन ज़रूर आ जाता, ठीक है दोस्तों। और आपको यही पता होगा जितने भी कैंडिडेट्स ने ऑब्जेक्शन रेज किया है उन सब के अगर सही होंगे ऑब्जेक्शन तो उनको पैसे भी रिफंड हो जाएंगे, ठीक है। तो बस आप लोग एकदम ऑल the best मैं बोलूँगी आप सबको अपने रिजल्ट के लिए। आप सबके कई कैंडिडेट्स से कमेंट्स में बहुत अच्छे नंबर आए हैं तो उन सबके तो होने के पूरे चांसेस हैं। अपना डॉक्यूमेंट को आप एकदम प्रिपेयर कर लीजिए, रेडी कर लीजिए। इसकी भी एक लिस्ट मैंने बनाई हुई है, प्लेलिस्ट में भी डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, देख लीजिएगा।
क्या डॉक्यूमेंट्स हैं, उन डॉक्यूमेंट्स को एकदम तैयार कर लीजिए। और जिसके भी नंबर नहीं आए हैं, कुछ रह गए, उनको पता है कि typing में अभी कमी रह गई। देखिए दोस्तों, फिर से बता रही हूँ, SHORTHAND और आपके इसमें JUNIOR ASSISTANT में फिर typing आएगी, तो typing की प्रैक्टिस कंटिन्यू करते रहिए, क्योंकि अभी आपको ये नहीं पता कि जब फिर अब इस बार एग्जाम होगा तो आपको typing का टाइम मिलेगा या नहीं। Allahabad High Court RO ARO में typing का टाइम नहीं दिया गया, एग्जाम के तुरंत बाद आपसे typing ली गई, तो क्या पता इसमें भी ऐसा ही हो। इसलिए जो आपके पास टाइम है, पढ़ाई के साथ साथ आप typing करते रहिए अपनी, जिससे कि जब एग्जाम आए तो आपको टेंशन नहीं हो और जो भी आपने कमी RO ARO में करी है वो यहाँ पे गड़बड़ नहीं हो। चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, जो भी इन्फॉर्मेशन अपडेशन आएगी वो हम आपको देते रहेंगे। धन्यवाद।